आस्मान में इठलाते रंग विरंगे पतंगे एक अलग ही नजर बना रही थी आपको बता दे कि मत्रा में गंगा दिशिरा का महत ना किवल युम्ना स्नान तक सीमित है बलकि इस दिन ब्रज नगरी में जमकर पतंगे उड़ाई जाती है ब्रज में गंगा दिशिरा के अफसर पर पतंग उड़ाने का करम परंपरा गरत रूप से बना हुआ है बीते कई दश्कों से गंगा दिशिरा के मौके पर पतंग उड़ाने के शोकिन जमकर पतंगे उड़ाते हैं और पेच लड़ाते हैं आसमान में इठलाते बिखलाते रंग विरंगे पतंगे जब उड़ती हैं एक अलगी नजारा बन जाता है। क्या चोटे बच्ची, क्या युवा, क्या बुजुर्ग सभी पतंग उड़ाने का लुपत उठाते हैं। कुछ ऐसा ही नजार रविवार को गंगदेशरा के मौके ब्रज में दिखाई दिया। वैसे तो सुबह तड़के से ही पतंग उड़ाने के शौकिन अपने अपने घरों के छतों पर पहुचकर पतंग उड़ाते नजर आते हैं। लेकिन खास तोर पर शाम हो जैसे ही सुरज जला तब रजमंडल में आसमान का नजारा देखने लाइक बन जाता है। चार ओर आसमा में रंग बिरंगे पतंगे ही पतंग नजर आती हैं। जगा जगा पर पेच लड़ाई जाने के बाद जीतने वालों की खुशी का जहार वाला सोर भी नजर आता है। इस मौके पर विशेस तोर बच्चों का उस्सा देखते हुए बन रहा था। कागज और पॉलथिन की पतंगे लेकर बच्चे छतों पर पहुँच गए और खुब पतंगे उड़ाई यह सिलसला देश शाम तक यूही बना रहा। अज पतंगे यह जा रहा रही है too, आप लोग बच्चों के साथ कड़े वह we ea उडा और आप आस्मान में क्टिर रहे है के सभी मनूरंजन कर रहे है पतंगे उडा आके पतंगे लूट रहे हैं पतंग के काट रहे हैं और बहुती आनंद प्राप्त होता है बच्चों को मत्रा में विशेश रूप से गंगा दसहरा पर ही पतंग यादा उड़ाई जाती है कि यहां सुरू से यह बच्चलन चला रहा है और यहां पर गंगा दसहरा वाले दिनी पतंग का वे से इस महत्व माना जाता है